हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, एक और नए सब्जेक्ट की शुरुआत आज से हम करने जा रहे हैं आप लोगों की डिमांड पर ही, मानव भूगोल। जी हाँ दोस्तों, human geography पर आज से शुरुआत करने जा रहे हैं और इसकी Live Classes का अनाउंसमेंट हालांकि अभी तक थोड़ी कंफ्यूजन है, या तो मॉर्निंग में सेवन ओ क्लॉक रहेगी या फिर नाइन ए एम पर क्लास करने का चल रहा है। दो में से जो भी टाइम सफिशिएंट लगेगा उसके उस समय पर क्लास को टाइम डिसाइड कर लेंगे। एक दो क्लास अभी लीजिए, है ना, तो एक टाइम फिक्स कर लेंगे, या तो सेवन ए एम का या फिर नाइन ए एम का, ठीक है ना। तो शुरुआत करते हैं अपने आज के सेशन की और जरा देखते हैं कि आज हमें क्या-क्या डिस्कस करना है। बिल्कुल फ्री ऑफ माइंड होकर के बैठ जाइए, आज ऐसा कुछ भी वो नहीं होगा जो, जो कि आपके लिए पकाऊ हो या आपको बोर कर दे, है ना। मानव भूगोल जानता हूं दोस्तों, जब आप इनको पुस्तकों से पढ़ते हैं ये वाला, विशेष रूप से ये वाला सब्जेक्ट, तो कई कंफ्यूजन आपके मस्तिष्क में क्रिएट होती है और कई डिफिकल्टीज आती है जो आसानी से समझ नहीं आती है और थोड़ी सी इसमें गलती हमारी भी होती है, क्योंकि हम जो इसको पढ़ने बैठते हैं तो वो बिल्कुल एग्जाम के टाइम पर पढ़ते हैं, उससे पहले हम कोई समय ही नहीं देते, तो एक कमी हमारी भी होती है। थोड़ा सा अगर आप समय देंगे सब्जेक्ट को तो वो सब्जेक्ट अपने आप ही आसान हो जाता है, डिफिकल्ट नहीं होता है। लेकिन ठीक है, आ, समय बीत चुका है चूंकि अब तो कोई दिक्कत नहीं है, हम हैं आप लोगों के लिए, करेंगे इजी। तो मानव भूगोल पर दोस्तों आज से ही हम क्लास प्रारंभ कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं। बीच में एक दो गैप कभी चल सकता है, बट प्रयास करेंगे कि आपके एग्जाम से पहले इसको कंप्लीट कर लें, है ना। तो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे संपूर्ण मानव भूगोल का पाठ्यक्रम। इसलिए, इसलिए दोस्तों जो भी आपका सिलेबस है आपकी यूनिवर्सिटी, क्योंकि यूनिवर्सिटी अलग-अलग हो सकती सभी की, तो अपनी अपनी यूनिवर्सिटी का जिसमें भी जिसका भी आपका मानव भूगोल आपके सिलेबस में है वो अपना सिलेबस खोल करके बैठ जाइए। मैं आपको यहाँ पर टॉपिक बताऊंगा, वो टॉपिक आपको मैच करने हैं कि आपके टॉपिक आपके सब सिलेबस में हूबहू मैच हो रहे हैं या नहीं। अगर मैच नहीं होते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, या फिर व्हाट्सएप या टेलीग्राम ग्रुप पर मुझे कमेंट कीजिएगा जो टॉपिक आपका इसमें मैच नहीं हो रहा हो, छूट रहा हो, हम उसको भी लास्ट में, इसके लास्ट में ऐड करके और उसको भी कंटिन्यू कर देंगे, ठीक है ना। तो दोस्तों जो नए स्टूडेंट है, संभवतः बिल्कुल होंगे नए स्टूडेंट भी, कई स्टूडेंट है जो पहली बार ही सेशन को देख रहे हैं, मैं उनको बता दूं कि सिर्फ मानव भूगोल ही नहीं बल्कि बीए के अब तो लगभग सभी सब्जेक्ट हो चुके हैं इसी प्लेटफॉर्म पर, यूट्यूब पर ही।
जो आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाए जा रहे हैं और वो भी नोट्स के साथ में, एक इफेक्टिव नोट्स के साथ में, है ना। जो क्लास नोट्स हम यहाँ पर लेकर आते हैं वही आपको पीडीएफ के रूप में आपको प्रोवाइड करते हैं ताकि आप लोग इजीली रिवीजन लगा सके। तो ऐसे ऑलमोस्ट सभी सब्जेक्ट है, कहां पर मिलेंगे तो वो आपको प्लेलिस्ट में मिलेंगे। प्लेलिस्ट कहां से जाएंगे दोस्तों, तो प्लेलिस्ट के लिए मैं आपको लास्ट में एक छोटा सा वीडियो क्लिप है उसको प्ले करके बता दूंगा। जिनको भी प्लेलिस्ट में प्लेलिस्ट विजिट करना नहीं आता है वो लोग आसानी से प्लेलिस्ट में जाकर के और हमारे सभी सेशनों को, अपने सभी सब्जेक्टों को आसानी से देख सकते हैं, वो भी क्रम अनुसार, ठीक है ना। तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, आज हम क्या करने वाले हैं दोस्तों, तो आज हम सिलेबस को डिस्कस करने वाले हैं। आज के सेशन में हम सिलेबस को डिस्कस करेंगे, ये देखेंगे कि हम जिस सीरीज को लेकर के आए हैं इस सीरीज में हमें कौन-कौन से टॉपिकों को कवर करना है। जो टॉपिक आपके सिलेबस से मैच ना हो वो मुझे कमेंट करके बताइएगा, तो उसको भी हम यहां पर ऐड करवा देंगे, ठीक है ना। छूटेगा किसी का नहीं, फुल कवर होगा और सिर्फ BA 1st Year ही नहीं, इसके अलावा अगर आप एमए के भी स्टूडेंट हैं और आपके सिलेबस में भी ये सब्जेक्ट है तो भी आप बिल्कुल इसी रूप में पढ़ सकते हैं और इसी बेस पर तैयारी कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहां सिर्फ BA 1st Year की लेवल ही नहीं, बल्कि मैं दोस्तों प्रयास करता हूं कि इसको जितना मैक्सिमम हो सके उतना विस्तार देने का प्रयास करता हूं ताकि सभी स्टूडेंट्स के समान रूप से ये उपयोगी हो सके, है ना। और प्रतियोगी परीक्षा वाले स्टूडेंट्स के लिए तो उपयोगी होगा ही, उसमें तो कोई संदेह ही नहीं है। आइए शुरू करते हैं सेशन आज का। फर्स्ट यूनिट से लेते हैं दोस्तों। फर्स्ट यूनिट में हमारा कंसेप्ट होगा सबसे पहले मानव भूगोल का परिचय। मानव भूगोल का परिचय। अब जैसा कि सब्जेक्ट का नाम ही है मानव भूगोल, है ना, तो इस पूरे सब्जेक्ट में हमें बेसिकली जो पढ़ना है ना वो मानव के अर्थात के हमें अपने ही बारे में अपनी जानकारी को जुटाना है, हमें अपने ही बारे में पढ़ना है। क्लियर है? तो मानव का जो अध्ययन करता है, मानव के विभिन्न क्षेत्रों का अध्ययन करने वाला जो विषय है जिसे हम मानव भूगोल के रूप में जानते हैं, इसी मानव भूगोल का परिचय सबसे प्रथम जो इकाई है हमारी फर्स्ट यूनिट है उसमें डिस्कस करने वाले हैं। और उसके अंदर भी कौन-कौन से टॉपिक पर फोकस होगा, सबसे पहले हम बात करेंगे मानव भूगोल के अर्थ, परिभाषा, प्रकृति, उद्देश्य और विषय क्षेत्र पर, है ना। फर्स्ट लेक्चर होगा, फर्स्ट टॉपिक होगा, वो होगा अर्थ, परिभाषा, प्रकृति, उद्देश्य और विषय क्षेत्र, पहला टॉपिक होगा। दूसरे टॉपिक में अर्थात कि दूसरे लेक्चर में हम बात करेंगे मानव भूगोल के विकास पर, कि मानव भूगोल का अर्थात कि मानव का विकास किस क्रम में हुआ है, किस प्रकार से हुआ है। थर्ड लेक्चर में हम देखेंगे मानव भूगोल और जो अन्य विज्ञान है उनके साथ अंतर संबंध, कि मानव भूगोल विज्ञान है या नहीं है, या किस प्रकृति का विज्ञान है, या अन्य विज्ञानों से हम मानव भूगोल की तुलना करके देखेंगे, उनके बीच में संबंधों को स्पष्ट करते हुए समझने का प्रयास करेंगे।
नेक्स्ट होगा क्षेत्रीय विभिन्नता की संकल्पना। क्या होगा? क्षेत्रीय विभिन्नता की संकल्पना। और लास्ट में हम देखेंगे, फर्स्ट यूनिट के लास्ट में देखेंगे भारतीय आचार विचार एवं मूल्य अर्थात की नैतिकता, है ना। तो इस प्रकार से फर्स्ट यूनिट में ये पांच टॉपिक होने वाले हैं, पांच लेक्चर होने वाले हैं। और जैसा मैंने आपको बताया कि पांच लेक्चर होंगे फर्स्ट यूनिट में। दोस्तों मैं चाहता तो फर्स्ट यूनिट पर इतना बड़ा कंसेप्ट टॉपिक नहीं है ये, चाहते तो इसको एक ही लेक्चर में से कंप्लीट कर लेते, एक ही लेक्चर में। लेकिन आप शायद अगर मुझे फॉलो करते हैं तो आप भली भांति मुझे जानते होंगे, मैं स्टडी में कभी भी कंप्रोमाइज नहीं करता, कोई समझौता नहीं करता, ना कंटेंट के साथ करता हूं, ना किसी टॉपिक को मिनिमाइज करने में करता हूं। मैं मिनिमाइज अवश्य करता हूं, लेकिन उतना ही करता हूं जिससे वो अपना महत्व ना खो दे, याद रखिएगा, है ना। तो यहां पर भी पांच लेक्चर लेके आने का मेरा इसके पीछे उद्देश्य ये है कि पांच लेक्चर आप देखेंगे तो संभवतः हो सकता है कि एक दो घंटा आपका एक्स्ट्रा सेशन चला जाएगा। पांच लेक्चर और एक लेक्चर में फर्क होता है ना, तो पांच लेक्चर में एक दो घंटे आपका समय अलग से लग सकता है। लेकिन मैं पूरे दावे से कहूंगा कि मानव भूगोल के परिचय वार्ता की फर्स्ट यूनिट में जो जितना आप यहां पर सीख के जाएंगे इन पांच लेक्चरों के माध्यम से, ना आप पुस्तक पढ़ के सीख पाएंगे और ना आप फर्स्ट यूनिट के एक सेशन वाले लेक्चर अटेंड करके सीख पाएंगे। पहले सेशन लीजिए, और जिन्होंने मुझे फॉलो कर रखा है, जिन्होंने मुझसे पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमी, हिस्ट्री या फाउंडेशन कोर्स, चाहे कोई सा भी सब्जेक्ट हो, जिसने भी मुझसे पढ़ रखा है ना, वो ये बात बहुत अच्छे से जानता है कि मैं किसी भी टॉपिक को किस प्रकार से कितने विस्तार में लेकर के आता हूं, कितनी डिटेल आप लोगों को प्रोवाइड करता हूं, है ना। तो फर्स्ट यूनिट में ये पांच टॉपिक डिस्कस करेंगे। आइए सेकंड यूनिट को भी देख लेते हैं। तो सेकंड यूनिट में इकाई दो में दोस्तों, इकाई दो का नाम होगा मानव वातावरण एवं संस्कृति। क्या है? मानव वातावरण एवं संस्कृति। मेन कंटेंट को पकड़िए, मेन टॉपिक को पकड़िए। क्या बोल रहा है? मानव को पढ़ेंगे, वातावरण अर्थात कि पर्यावरण को देखेंगे, वहीं हम इसका कंपैरिजन करेंगे संस्कृति के साथ में, समझिएगा। तो मानव वातावरण एवं संस्कृति हमारा मेन टॉपिक होगा और इस टॉपिक के अंदर हमें कौन-कौन से टॉपिकों को फॉलो करना, जरा देखिए लेक्चर कितने होंगे। तो इसमें भी संभवतः पांच लेक्चर हम लेकर के आएंगे सेकेंड यूनिट में भी। कौन-कौन से? मानव एवं वातावरण संबंध। सबसे पहले हम बात करेंगे मानव और पर्यावरण के बीच में किस प्रकार का संबंध है, वातावरण अर्थात पर्यावरण के बीच में क्या संबंध है। इसके अंतर्गत देखेंगे कुछ सिद्धांत है, निश्चयवाद, संभववाद या नव निश्चयवाद, इनको समझेंगे। इनके साथ ही मानव और वातावरण के बीच के संबंध को समझने का प्रयास करेंगे। दूसरा टॉपिक होगा हमारा क्षेत्रवाद एवं संस्कृतिवाद।
है ना, क्षेत्रवाद एवं संस्कृतिवाद। तो क्षेत्रीय संस्कृति को भी समझने का प्रयास करेंगे, संस्कृति की जो आ, संस्कृति का जो प्रारंभ था, है ना, तो क्षेत्रवाद के अनुसार किस प्रकार का किस प्रकार की संस्कृति रही है, है ना, किस किस प्रकार की विभिन्नताएं संस्कृति में बनी रही है, उन सब पर हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन करके। सेकेंड थर्ड होगा हमारा भूगोल में द्वैतवाद। क्या? भूगोल में द्वैतवाद, और इस द्वैतवाद के अंतर्गत क्रमबद्ध बनाम प्रादेशिक, भौतिक बनाम मानव, सैद्धांतिक बनाम प्रायोगिक, है ना, इन सब सिद्धांतों के माध्यम से ही जो है हम इस टॉपिक को क्लियर करने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट एंड नेक्स्ट होगा परिवर्तनवाद एवं व्यवहारवाद की संकल्पना। परिवर्तनवाद क्या होता है, व्यवहारवाद क्या होता है, इनकी क्या संकल्पना है, इन पर डिस्कस करेंगे। सेकेंड यूनिट के लास्ट जो टॉपिक होगा वो होगा मानव संस्कृति के बदलते प्रतिरूप। मानव संस्कृति के बदलते प्रतिरूप, प्राचीन समय से लेकर वर्तमान तक मानव संस्कृति ने किस प्रकार से अपने आप में परिवर्तन किया है, उसको हम इस लास्ट वाले टॉपिक में समझने का प्रयास करेंगे। क्लियर है? सब लोग अपने अपने सिलेबस से मैच करते चलिए। जो टॉपिक आपके सिलेबस में मैच हो रहा है उसको राइट मारते चलिए, और जो सिलेबस मैच नहीं हो रहा है उसको छोड़ते हुए चलिए, और जो छूट रहा है उसको लास्ट में देखिए। जो मैच नहीं हो रहा हो अब वो आप मुझे व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे या यूट्यूब इसी सेशन के जो है कमेंट बॉक्स में मुझे पिन जरूर कीजिएगा, जिससे कि इतना समझ आए कि आप लोगों के कौन कौन से टॉपिक छूटे हुए, ताकि उनको भी कवर करने की हम कोशिश करें। क्लियर है? आइए मूव करते हैं थर्ड यूनिट पर। ज्यादा लंबा सेशन नहीं है, छोटा सा ही है, खाली सिलेबस एनालाइज करवाने आए हो आप लोगों को ना, तो बने रहिएगा एंड तक, थोड़ा सा देख लीजिए आप लोग। थर्ड यूनिट में क्या क्या देखने वाले हैं? थर्ड यूनिट का नाम क्या होगा? वातावरण एवं मानवीय अनुकूलन। क्या? वातावरण एवं मानवीय अनुकूलन, ये हमारे टॉपिक का नाम है। इसके अंदर हमें तीन टॉपिक डिस्कस करना है। पहला टॉपिक होगा विश्व के बृहद पर्यावरणीय प्रदेश। विश्व के बृहद पर्यावरणीय प्रदेश पहला टॉपिक है ना। तो यहां पर हम पर्यावरण को भी देखेंगे और क्षेत्रवाद को भी डिस्कस करेंगे। विश्व के कोने-कोने से जो जो भी पर्यावरण को बड़े स्तर पर प्रभावित करने वाले प्रदेश हैं उन पर हम डिस्कस करेंगे। सेकंड टॉपिक होगा हमारा मानव प्रजातियों का वर्गीकरण। क्या है? मानव प्रजातियों का वर्गीकरण, है ना। भारत के विशेष संदर्भ में देखेंगे, भारत के विशेष संदर्भ में मानव प्रजातियों का वर्गीकरण करेंगे। तो मानव प्रजातियों का वर्गीकरण, हाँ, एक सामान्य रूप से हम विश्व की अन्य प्रजातियों का भी वर्गीकरण करेंगे, लेकिन जो हमारा विशेष होगा वो होगा भारतीय भारतीय मानव प्रजातियों के संदर्भ में, है ना। नेक्स्ट एंड लास्ट टॉपिक होगा थर्ड यूनिट का मानव वातावरण अनुकूलन। मानव वातावरण अनुकूलन।
क्लियर है? तो मानव वातावरण अनुकूलन के अंतर्गत देखिए एस्कीमो जो कि शीत प्रदेश है, वहीं बुशमैन जिसे उष्ण प्रदेश कहा जाता है, भारतीय जारवा जनजाति है ना, जो कि भूमध्य रेखीय प्रदेश के अंतर्गत आती है, और वहीं पर मध्य प्रदेश की भील गोंड और सहरिया जनजातियों के बारे में भी हम विस्तार से इसमें डिस्कस करेंगे। क्लियर? नेक्स्ट फोर्थ यूनिट है, इकाई चार है, जनसंख्या एवं मानव विकास। इस टॉपिक का प्राण मान लीजिए आप लोग, आपके समझ के लिए भी और आपके एग्जाम के लिए भी। मानव भूगोल वाले विषय के अंतर्गत यूनिट चार जिसका नाम जनसंख्या एवं मानव विकास है, ये इस पूरे सब्जेक्ट का प्राण यूनिट है, ठीक है ना। इसमें आपको एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है, कोई सा भी कंटेंट नहीं छोड़ना है, प्रत्येक को परिपक्व करना है बहुत बेहतर तरीके से। और जहां मैंने कहा कि इसको बहुत बेहतर तरीके से क्लियर करना है, उतना ही ये सैद्धांतिक भी है, याद रखिएगा, सैद्धांतिक भी है। विश्व जनसंख्या की वृद्धि, घनत्व एवं वितरण पर आपको सबसे पहले चर्चा करना है, करंट अफेयर को मिक्स करते हुए, है ना, करंट अफेयर को भी इसमें ऐड करना है। तो विश्व की जनसंख्या वृद्धि दर, घनत्व और वितरण, ठीक है ना, थ्योरेटिकल वाला पार्ट है ये, इसको बेहतर तरीके से करना है। इसके बाद में सेकंड टॉपिक होगा हमारा जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले भौतिक और सांस्कृतिक कारक, भौतिक और सांस्कृतिक कारक। तो जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक, है ना। अब जनसंख्या वितरण को तो कई सारे कारक प्रभावित करते हैं, लेकिन चूंकि हमें भूगोल पढ़ना है तो भूगोल के अंतर्गत हमें भौतिक और सांस्कृतिक कारक मात्र पढ़ने हैं, स्पष्ट दे दिया गया यहां पर, है ना। ऐसा नहीं कि सभी कारकों को उठा लिया है, कई सारे कारक हो सकते हैं, है ना, जलवायु भी हो सकती है, पर्यावरण भी हो सकता है, कई सारे कारक हो सकते हैं, ठीक है ना, क्षेत्रीय, आर्थिक, बहुत सारे कारक हैं, लेकिन हमें भौतिक और सांस्कृतिक मात्र इन दो कारकों को पढ़ना है जो जनसंख्या वितरण को प्रभावित करते हैं, है ना। नेक्स्ट होगा जनसंख्या स्थानांतरण एवं अप्रवास के कारण। अब देखिए ये जो टॉपिक है दोस्तों, जनसंख्या स्थानांतरण एवं अप्रवास के कारण, अब ये सेकंड टॉपिक से बिल्कुल मैच हो रहा है, सेकंड टॉपिक से बिल्कुल अटैच है, जुड़ा हुआ है, और मैं तो कहूंगा कि अलग से टॉपिक की जरूरत नहीं थी, सेकंड टॉपिक में ये सब कवर हो जाएगा। अब ये कब कवर होता है? जब हम डिटेल में बात करते हैं किसी भी टॉपिक की। जब डिटेल में बात करते हैं तो ये सारी बातें अपने आप आ जाती है। जनसंख्या स्थानांतरण किसमें? जनसंख्या वितरण में हूबहू आ जाएगा, क्योंकि जनसंख्या वितरण की शुरुआत जनसंख्या स्थानांतरण से ही करनी पड़ती है, या अप्रवास या प्रवास के कारणों से बात करनी पड़ेगी इसकी। तो विस्तार से डिस्कस करने का यही फायदा होता है, विस्तार वाली क्लासेस का यही फायदा होता है कि आपका कोई सा भी टॉपिक का कोई सा भी कंटेंट छूटता नहीं है, प्रत्येक टॉपिक का प्रत्येक कंटेंट जो है आपका पूरी तरह क्लियर होता चला जाता है। नेक्स्ट होगा जनसंख्या विस्फोट एवं अनुकूलतम जनसंख्या की संकल्पना।
एंड मानव विकास की संकल्पना। इस प्रकार से आपके पांच टॉपिकों के साथ में ये यूनिट चार भी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट और लास्ट यूनिट पर बात कर लेते हैं। अब आती है हमारी यूनिट पांच, यूनिट आती है पांच, मानव अधिवास एवं सांस्कृतिक प्रक्रियाएं। मानव अधिवास एवं सांस्कृतिक प्रक्रियाएं ये हमारे टॉपिक का नाम है। इसमें छह टॉपिकों पर डिस्कस करना है। कौन कौन से छह टॉपिक है? ग्रामीण एवं नगरीय अधिवास के प्रकार और प्रतिरूप, ठीक है। तो ग्रामीण और नगरीय जो जनसंख्या है उनके प्रकारों की बात करना है, उनके प्रतिरूपों की बात करना है। सेकंड टॉपिक होगा ग्रामीण अधिवास की पर्यावरणीय समस्याएं, वही नगरीय अधिवास का पदानुक्रम, ठीक है ना। भारतीय नगरों एवं शहरों की विशिष्ट विशेषताएं, वहीं सांस्कृतिक प्रक्रिया, मानव समूहों की अंतःक्रिया, भारत में मानव अधिवास की समस्याएं। तो अगर थोड़ा गहराई से देखोगे ना तो ये टॉपिक अपने आप में छोटे छोटे से टॉपिक है, कोई ज्यादा लेंदी नहीं है। आ, किसी पुस्तक से पढ़ोगे ना तब भी ये इजी है, छोटे ही है, ज्यादा लेंदी नहीं है। बस समस्याएं हमें यहां पर इनके सिद्धांतों को समझने में आती है। हालांकि और भी कई प्रॉब्लम रहती है, क्योंकि कई स्टूडेंट होते हैं जो अलग अलग फील्ड से आते हैं ना, तो उनको थोड़ी प्रॉब्लम आती है, मानता हूं उस चीज को, लेकिन कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, अगर हम प्रयास ना करें तो वो हमारी गलती होती है, है ना। प्रयास ना करें यही हमारी गलती है। अगर हम प्रयास करते हैं फिर भी समझ नहीं आता है तो उसमें आपकी कोई गलती नहीं, फिर वो समझाने वाले की गलती है, है ना, मतलब हमारी गलती है। और हम इन गलतियों से हमेशा बचने का प्रयास करते हैं। इसीलिए चाहे कंटेंट या टॉपिक कोई सा भी हो और कैसा भी हो, उसको जितना हमारी क्षमता, जितनी हमारी योग्यता या क्षमता होती है उतना इजी करने का हम प्रयास करते हैं, ताकि आपको आसान से आसान तरीके में समझा सकें और आपको कम से कम समय में और आसान तरीके से वो समझ आ जाए। यही आपकी और हमारी सफलता है। आपको समझ आ गया टॉपिक हमारे द्वारा बताया गया, वो हमारी सफलता है, वही हमारी मेहनत का परिणाम है। समझ पा रहे हैं ना आप लोग? तो ये पांच यूनिट होगी दोस्तों हमारी इस मानव भूगोल वाले पूरे विषय में। एक एक टॉपिक मैंने बताया है। उम्मीद करता हूं आपने सबने अपने अपने सिलेबस से इसको मैच किया होगा। अब लास्ट में जो टॉपिक मैच नहीं हो रहा हो, जो इसमें मैंने डिस्कस नहीं किया और आपके सिलेबस में हो, वो मुझे कमेंट करके बताइएगा, ताकि मैं उसको भी ऐड करवा दूं। और सेशन के लास्ट में वो सभी टॉपिकों पर भी हम डिस्कस करेंगे और आपको वो बिल्कुल नोट्स भी प्रोवाइड करूंगा, है ना। फिर से जो नए स्टूडेंट है जिन्होंने पहली बार हमारे सेशन को लिया है, पहली बार देखा है और वो चाहते हैं कि आप हमसे निरंतर रूप से कंटिन्यू पढ़ें, निःशुल्क रूप से पढ़ें, तो दोस्तों मैं निःशुल्क ही पढ़ाता हूं। मैं आपको बता दूं, कोई चार्जेबल क्लासेस में कभी लेता ही नहीं हूं, विशेष रूप से ऑनलाइन।
है ना। तो ऑफलाइन तो ठीक है, ऑफलाइन चलता है और पढ़ाते भी हैं हम लोग, बट ऑनलाइन मेरी जितनी भी क्लासेस चलती है सब निःशुल्क है, कोई चार्जेस आपके लिए नहीं है, और सबकी सब क्लासेस डिटेल क्लासेस ही मिलेगी अगर आप फाउंडेशन कोर्स की इंग्लिश को छोड़ दें तो। फाउंडेशन कोर्स में जो चार सब्जेक्ट होते हैं उसमें एमसीक्यू फॉर्मेट में पूछे जाते हैं, और आप लोगों की कमेंट ही आई थी कि सर डिटेल क्लास मत दीजिए, सिर्फ एमसीक्यू क्वेश्चन आंसर डिस्कस करवाइए, इसलिए मैंने वहां पर मात्र आपको शॉर्ट क्लासेस दी है, अन्यथा मैं कभी भी कोई शॉर्ट क्लासेस प्रोवाइड नहीं करता हूं, कंप्लीटली डिटेल क्लासेस ही प्रोवाइड करता हूं, है ना, क्योंकि अगर आपको पढ़ना है तो समय तो देना पड़ेगा, ठीक है ना। तो जो नए स्टूडेंट हैं वो हमें Whatsup group पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस नंबर पर कमेंट करके, मैसेज करके आप लोग हमें जो है रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हैं Whatsup group पर ज्वाइन होने के लिए। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक भी आपको दी गई है, टेलीग्राम पर जाइएगा, डायरेक्टली LODHAJI CLASSES नाम से सर्च कीजिए, वहां पर आपको टेलीग्राम ग्रुप भी आपके सामने आ जाएगा, जहां पर ये कोचिंग का लोगो लगा होगा, हमारे इंस्टीट्यूट का लोगो लगा होगा, उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर भी आपको पर डे अपडेट करवाया जाता है प्रत्येक सेशन से, प्रत्येक लेक्चर से। जो भी हमारे लेक्चर यूट्यूब पर अपलोड होते हैं वो पहले टेलीग्राम या Whatsup group पर उनकी लिंक प्रोवाइड की जाती है, ठीक है ना। और इस सबके अलावा इस सबके अलावा एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर विजिट कीजिएगा, नीचे जाइए, डिस्क्रिप्शन खोलिए, डिस्क्रिप्शन खोल करके वहां देखिए आप लोग सभी ग्रुप की, प्रत्येक BA 1st Year का ग्रुप अलग है, बीए सेकेंड ईयर की लिंक अलग है, थर्ड ईयर अलग है, टेलीग्राम की लिंक भी दी गई है, कई सारे सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट आपको वहीं पर दे दी गई है, डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, तो वहां से भी आप लोग देख सकते हैं। लेकिन मैं तो बोलूंगा आप लोग कि अगर आप देखिए ग्रुप में अगर ऐड नहीं होना चाहते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं, मत होइएगा, ये मैं आपके सुविधा के लिए ग्रुप लेकर के आया हूं। लेकिन फिर भी अगर ऐड नहीं होना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर के भी आप हमारे सभी सब्जेक्टों को देख सकते हैं। ये ग्रुप सिर्फ इसलिए है ताकि मैं आपको सभी की लिंक एक ही स्थान पर सेंड कर दूं, ता, ताकि आपको चैनल में कुछ भी सर्च करने की जरूरत ना पड़े। आपके व्हाट्सएप पर जब भी खोलेंगे आप अगले महीने, छह महीने बाद, साल भर बाद भी खोलेंगे तब भी वो लिंक आपकी वहीं पड़ी रहेगी और वो लिंक बिल्कुल उसी प्रकार से काम करेगी जिसे अभी करेगी। लिंक ओके करेंगे, वो सब्जेक्ट खुल के आपके सामने आ जाएगा और सब्जेक्ट को आप कभी भी कभी भी पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। तो मिलते हैं दोस्तों क्लास में, सेशन में मिलते हैं, सेशन में मिलेंगे, कोशिश रही रहेगी। और इसका टाइमिंग मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं आप लोगों को, या तो मॉर्निंग में सात बजे फाइनल होगा या फिर मॉर्निंग में नौ बजे फाइनल होगा, इन दो में से ही एक टाइम इसके लिए चूज करेंगे। क्लियर है? चलिए मिलते हैं सेशन में। Thank you दोस्तों, थैंक यू सो मच।